Friends, Maruti Suzuki Baleno का जेटा वेरिएंट हमने लिया है, जैसा कि अभी आपने देखा। तो इस कार की क्या ऑन रोड प्राइस रही है, मैंने इस कार के लिए कहां से फाइनेंस करवाया है और आपके लिए क्या-क्या बेस्ट ऑप्शंस हो सकते हैं फाइनेंस के। मैं पांच ऐसे प्राइवेट फाइनेंसर बताने वाला हूं जिनकी सबसे लोवेस्ट रेट है, और साथ ही पांच गवर्नमेंट फाइनेंसर्स बताने वाला हूं जिनकी सबसे लोवेस्ट रेट है। साथ ही फिर ये बताऊंगा कि मैंने अपनी कार के लिए फाइनेंस कहां से करवाया है। इससे पहले यदि फ्रेंड्स आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आइए अब स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, बलेनो कार आपने देखी होगी, मैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में यहाँ पे बात नहीं करने वाला हूँ। मैंने बलेनो का जेटा वेरिएंट लिया है जो कि सेकंड टॉप मॉडल है। सबसे टॉप मॉडल अल्फा आता है, उसके बाद जेटा आता है जो कि मैंने लिया है। मैंने इसका व्हाइट कलर लिया है। अब बात करते हैं कि इसकी ऑन रोड प्राइस क्या है। तो फ्रेंड्स, इसकी एक्स शोरूम प्राइस है सात लाख सत्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपये। उसके बाद इसमें आरटीओ, इंश्योरेंस, फास्टैग और एक्सटेंडेड वारंटी मिला करके टोटल इसकी ऑन रोड प्राइस पड़ी मेरे आठ लाख चालीस हजार रुपए के आसपास, जिसमें दस हजार रुपए की एक्सेसरीज भी इंक्लूड है। अगर एक्सेसरीज को निकाल दें तो आठ लाख तीस हजार रुपए ऑन रोड प्राइस बैठती है इस गाड़ी की। यदि आप इससे नीचे वाला मॉडल जो कि मोस्ट सेलिंग है बलेनो डेल्टा, अगर वो लेने का प्लान करते हैं तो उसकी ऑन रोड प्राइस सात लाख सत्तर हजार रुपए के आसपास ही बैठती है, जो कि वी एक्स आई के इक्विवेलेंट वाला वेरिएंट है। अब बात करते हैं कार लोन की। तो कार लोन के लिए आपकी एज 18 साल से पैंसठ साल होनी चाहिए। कार लोन अधिकतम सात साल के लिए मिलता है न्यू व्हीकल पे। अगर आपका ओल्ड व्हीकल है और ओल्ड व्हीकल पे आप लोन लेना चाह रहे हैं तो अधिकतम पाँच साल के लिए मिलता है। ओल्ड व्हीकल के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज़्यादा होती है, उसके बारे में मैं यहाँ इस वीडियो में बात नहीं करने वाला हूँ। मैं यहाँ पे सिर्फ न्यू व्हीकल को कवर करके चलूंगा। फ्रेंड्स, न्यू कार के लिए प्राइवेट फाइनेंसर्स 90 टू 100 परसेंट तक भी फाइनेंस करते हैं ऑन रोड का, और गवर्नमेंट बैंक्स होती हैं जो 85 टू 90 परसेंट फाइनेंस करती है ऑन रोड प्राइस का। पहले एक्स शोरूम प्राइस पे फाइनेंस करते थे, आजकल ऑन रोड का फाइनेंस करने लग गई है बैंक्स। कार फाइनेंसिंग हो या House Loan हो, कोई सा भी फाइनेंस हो, उस पर जो आपके लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट लगती है वो आपकी CIBIL Score प्लस आपकी प्रोफाइल क्या है, आप क्या काम करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं या सैलरीड है, आपका इनकम प्रूफ क्या है, उसके ऊपर डिपेंड करके चलता है कि आपके लिए क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने वाली। साथ ही बहुत सारे बैंक्स होते हैं जो पीरियड को भी लेके चलते हैं। यदि आप पांच साल के लिए फाइनेंस करवा रहे हैं तो अलग रेट रहेगी, तीन साल के लिए करवा रहे हैं तो अलग रेट रहेगी, और सात साल के लिए करवा रहे हैं तो अलग रेट रहेगी। अब सबसे पहले बात करते हैं पांच प्राइवेट बैंक्स के बारे में जो कि इंडिया में सबसे लोवेस्ट रेट पे car loan फाइनेंस कर रहे हैं। तो नंबर पाँच पे आता है आपका H D F C bank, जिसकी car loan के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 8.80 से। यहाँ पे आपकी प्रोसेसिंग फीस लगेगी 5000 से 10000 के बीच, जो कि डिपेंड करेगा कि आप कितना फाइनेंस करवा रहे हैं। अब नंबर चार पे आता है एक्सिस बैंक, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 8.70 से। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस आपके लिए 3500 से लगाकर 5500 रुपए तक है। अब नंबर तीन पे आता है आपका फेडरल बैंक। फेडरल बैंक की रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 8.50 से। अब नंबर दो पे आता है आईसीआईसीआई बैंक, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 7.90 से। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस तीन हजार पाँच सौ रुपये से लगा के आठ हजार पाँच सौ रुपये तक है, जो कि डिपेंड करेगा कि आप कितना फाइनेंस करवा रहे हैं कार के लिए। और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपकी सिबिल और आपकी जॉब प्रोफाइल, वर्किंग प्रोफाइल के ऊपर डिपेंड करेगी कि आपके लिए क्या लगने वाली है। अब नंबर वन पे आता है आपका कोटक महिंद्रा बैंक, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 6.50 से, जो कि इंडिया की सबसे लोवेस्ट है, लेकिन 6.50 से 20% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट है इनकी। आपके लिए कौन सी रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगी वो आपकी सिबिल, आपका जॉब प्रोफाइल, वर्किंग प्रोफाइल, इन पर डिपेंड करेगा। जितना अच्छा CIBIL Score होगा, यानी कि जैसे 800 प्लस आपका CIBIL Score है तो वो सबसे अच्छा CIBIL Score माना जाता है। तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि यहाँ पे जो आपकी लोवेस्ट रेट है वो आपके लिए लग जाए। लेकिन यहाँ पे प्राइवेट फाइनेंसर्स होते हैं, ये प्रोसेसिंग फीस भी लेते हैं, डॉक्यूमेंटेशन चार्ज लेते हैं और भी बहुत सारे चार्जेस होते हैं। जिस भी बैंक से आप फाइनेंस करवाने का प्लान करते हैं, एक बार उसकी साइट पे जाइए और वहां car loan को आप जरूर ट्रेस कीजिए। वहां पे उनकी सारी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होती है, उनको आप एक बार पढ़िए जरूर। अब बात करते हैं टॉप फाइव गवर्नमेंट बैंक के बारे में, जो कि सबसे लोवेस्ट रेट पे आपको car loan प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे नंबर पाँच पे आता है आपका पंजाब नेशनल बैंक, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 7.55 से। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस है आपके लिए 1000 से 1500 के बीच, जो कि आपकी car loan के लिए कितना फाइनेंस करवा रहे हैं उस अमाउंट पे डिपेंड करेगा। नंबर चार पे आता है आपका बैंक ऑफ इंडिया, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 7.35 से और यहाँ पे आपकी प्रोसेसिंग फीस है 1000 से 5000 के बीच। ये जो प्रोसेसिंग फीस मैं बता रहा हूँ इस पे जीएसटी एक्स्ट्रा है, जो कि 18% लगता है। यदि उसमें डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस भी है तो उस पर भी 18% आपके लिए जीएसटी और काउंट होगा। नंबर तीन पे आता है केनरा बैंक, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 7.30 से। यहाँ पे आपके लिए प्रोसेसिंग फीस 1000 से 5000 के बीच है, इस पे जीएसटी आपके एक्स्ट्रा रहेगा। अब नंबर दो पे आता है आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 7.25 से।
नंबर वन गवर्नमेंट बैंक है जिसको आप अच्छी तरह से जानते हैं, वो है Bank of baroda, जिसकी car loan के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट होती है 7.10 से। दोस्तों 7.10 से रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाती है इनकी। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस आपके लिए 2500 से लगा करके 10,000 के बीच है, जो कि लोन अमाउंट का 0.50% लगती है। यदि आप car loan 10 लाख रुपए लेते हैं तो आपकी 5000 रुपए प्रोसेसिंग फीस लगेगी, उस हिसाब से है। लेकिन यदि आप 2 लाख रुपए का भी लोन करवाते हैं तो भी 2500 रुपए तो कम से कम आपके लिए लगेगी, मिनिमम का यही होता है। और अधिकतम जैसे कोई 40 लाख रुपए लेता है तो भी उसके 10,000 रुपये ही प्रोसेसिंग फीस लगेगी, उसके फिर 0.50% वहाँ पे देखा नहीं जाता है, क्योंकि मैक्स लिमिट सेट कर दी उन्होंने 10,000 रुपये अधिकतम है प्रोसेसिंग फीस, कम से कम 2500 रुपये है। और रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाएगी 7.10 से, लेकिन इसमें कंडीशन है कि आपकी CIBIL Score 800 प्लस होना चाहिए। यदि 800 से आपका डाउन रहेगा तो फिर उस पर अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगी, उससे और डाउन रहेगा तो फिर और रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग लगेगी। फ्रेंड्स 700 से ऊपर तो आपका CIBIL Score होना ही चाहिए। यदि CIBIL Score आपका 700 से कम है तो कहीं ना कहीं आपके ओवर ड्यू आ रहा है, कहीं ना कहीं आपने कोई लोन लिया हुआ है जो कि डिफॉल्ट हो रखा है या किसी की गारंटी दी हुई है जो कि डिफॉल्ट हो रखा है, तो आप आपकी सिबिल को देखिए और चेक कीजिए। सिबिल कैसे देखते हैं फ्री में, उसके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि मैंने अपनी कार के लिए कहां से फाइनेंस करवाया है। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि मैं एक बैंक एम्प्लॉय हूं, तो मैंने अपने खुद के बैंक से ही लोन करवाया है, जो कि मेरे को स्टाफ कैटेगरी में मिला है, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम होती है। यदि आप भी बैंक एम्प्लॉय है तो आप अपने बैंक से फाइनेंस करवाइए, वहां आपको बहुत कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन मिल जाता है। यदि आप बैंक एम्प्लॉय नहीं है तो जो मैंने ऑप्शंस बताए इनमें से आप आपके लिए सूटेबल ऑप्शन देख सकते हैं कि कौन सा आपके लिए ऑप्शन सही रहेगा। सबसे पहले आप गवर्नमेंट को ट्राई कीजिए, यदि गवर्नमेंट में नहीं हो पाता आपका तो ये प्राइवेट बैंक्स को ट्राई कीजिए। यदि आपका उनमें भी नहीं हो पाता है तो फिर आप एनबीएफसी ट्राई कीजिए। एनबीएफसी की रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मैंने बताई इनसे बहुत ज़्यादा हाई होती है, वो 13, 15, 20% तक भी रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। वो आपका ऑप्शन तब हो सकता है जब आपके पास बिल्कुल फंड नहीं हो, क्योंकि वो एक तरह से बहुत महंगा सौदा हो जाता है। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट शानदार वीडियो में। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए और सभी फ्रेंड्स को, मिलने वाले को, कलीग्स को व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पे शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।